Hello students, my name is Disha Siwach and welcome to mission online classes. आज हम life process चैप्टर का लेक्चर नंबर 19 करने जा रहे हैं। ठीक है, लास्ट लेक्चर के अंदर हमने अपना सर्कुलेटरी सिस्टम का इंट्रोडक्शनल पार्ट देखा था। वहाँ पे ये हमने समझा था कि हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम होता क्या है। ठीक है, तो हमने सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर दो तीन एग्जाम्पल भी लिए थे। हमने ये भी पता किया था कि ब्लड ट्रांसपोर्ट सिस्टम के अंदर जो हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम है उसमें ब्लड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा था। ठीक है, ब्लड क्या कर रहा था, अलग अलग चीज़ों का ट्रांसपोर्ट कर रहा था। ट्रांसपोर्ट का मतलब है एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाने में हेल्प कर रहा था। ठीक है, तो आज हम उसी ट्रांसपोर्ट सिस्टम के अंदर जो अलग अलग चीज़ें आई थी, ठीक है, हमने ब्लड भी बताया था कि इसके अंदर हेल्प करता है, हार्ट भी बताया था कि हेल्प करता है, ब्लड वेसल्स भी इसके अंदर हेल्प करती हैं। ठीक है, तो इनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो पहले एक बार चार्ट बना के दिखा देती हूँ कि हमने किस किस चीज़ के बारे में पढ़ा था। सर्कुलेटरी सिस्टम, जो हमारे बॉडी के अंदर जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है वो दो तरीके का होता है। जो हमारी बॉडी के अंदर, ह्यूमन बॉडी के अंदर सर्कुलेटरी सिस्टम होगा वो दो तरीके का होगा। एक तो होगा ब्लड ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है, दूसरा होगा लिम्फेटिक सिस्टम, दूसरा होगा lymphatic system. Blood circulatory system का क्या मतलब है और लिम्फेटिक सिस्टम का क्या मतलब है? देखो, लिम्फ भी क्या होती है, एक तरीके से एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू होती है। अब ये भी देखेंगे कि कनेक्टिव टिश्यू का क्या मतलब होता है, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू का क्या मतलब होता है। अभी के लिए आप क्या समझो कि जो हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम है उस वो सर्कुलेटरी सिस्टम हमारी बॉडी में दो तरीके का हो सकता है। कौन कौन सा? एक तो होता है हमारा ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम और दूसरा हमारा होता है लिम्फेटिक सिस्टम। ठीक है, अब जो हमारे सिस्टम है तो सिस्टम के अंदर कुछ ना कुछ तो छोटे छोटे कंपोनेंट भी आएंगे। ठीक है, कोई ना कोई तो इस सिस्टम को बना रहा होगा। अब ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम की फॉर्मेशन कर रही हैं और ऐसी कौन सी चीज़ हैं जो लिम्फेटिक सिस्टम को मिलके बना रही हैं। ठीक है, तो जो हमारा ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है उसके अंदर सबसे मेन चीज़ क्या आती है, पहली बात तो हमारा ब्लड ही होना ज़रूरी है ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम में। दूसरी चीज़ क्या ज़रूरी है, दूसरी चीज़ हमारी ब्लड वेसल्स होनी ज़रूरी है, ब्लड वेसल्स होनी ज़रूरी है। अगर मान लो हमारे पास ब्लड है जो कि चीज़ों का ट्रांसपोर्ट करने के लिए बिल्कुल रेडी है, लेकिन एक बात बताओ, जैसे कि हमने एग्जाम्पल भी लिया था किसका? हमने एग्जाम्पल लिया था एक बस का, जो बस स्टूडेंट्स को एक जगह से लेकर के, उनसे घर से लेकर के स्कूल में पहुंचा रही थी और स्कूल से जब उनका होमवर्क हो चुका था छुट्टी के टाइम पे, तो स्कूल से बच्चों का ट्रांसपोर्ट वो बस घर की तरफ कर रही थी। अब एक बात बताओ, जो बस है वो तो क्या थी हमारा ब्लड, ठीक है, यही बात बताई थी ना कि जो हालत बस की होती है वही हालत हमारे ब्लड की होती है। यही क्या करता है, अलग-अलग चीज़ों को, कहीं ऑक्सीजन को लेके जाता है, कैरी करता है, कहीं ये अलग-अलग हॉर्मोन्स को कैरी करता है। तो हमारे ब्लड की किस जैसी हालत है, उस बस के जैसी हालत है, ठीक है। अब एक बात बताओ, हमारे पास बस तो है ट्रांसपोर्ट करने के लिए, हमारे पास ब्लड तो है, ठीक है, लेकिन अगर मान के चलो वो ब्लड फ्लो कहाँ पे करेगा, वेसल्स के अंदर ही तो फ्लो करेगा। अब मान लो वो हमारा रोड है, अब बच्चे भी तैयार हैं, ठीक है, बच्चे भी रेडी हैं और वो बस में बैठ भी चुके हैं। अब मान लो हमारे पास बस में बैठ तो गए बच्चे, लेकिन अगर रोड ही नहीं है तो वो जाएंगे कहाँ पे, ना तो वो स्कूल जा सकते हैं और ना ही वो घर जा सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि जो ब्लड फ्लो करेगा वो किसके अंदर फ्लो करेगा, ब्लड फ्लो करेगा ब्लड वेसल्स के अंदर। तो हमारा जो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम है उसको कौन-कौन से कंपोनेंट बनाएंगे, एक तो हमारे पास ब्लड होना चाहिए, दूसरी चीज हमारे पास क्या होनी चाहिए, ब्लड वेसल्स होनी चाहिए, तीसरी चीज क्या होनी चाहिए हमारे पास, हार्ट होना चाहिए। क्या होना चाहिए हमारा, हार्ट होना चाहिए। अब ये हार्ट का क्या काम था, अब यही बात बताई थी ना कि भाई ब्लड है, ठीक है, जो कि चीजों को ट्रांसपोर्ट करेगा। अब रास्ता भी हमारे पास ब्लड वेसल्स भी हैं जिसके अंदर ब्लड फ्लो करेगा। अब मान के चलो हमने ये भी बताया था आपको कि जो ब्लड है उसकी मूवमेंट थोड़ी सी कम होती है, वो इतना एक्टिवली मूव नहीं करता है। जिसने लास्ट लेक्चर दे, देखा होगा वो बिल्कुल अच्छे से रिलेट कर सकता है कि मैंने ये बताया था जो ब्लड है वो ट्रांसपोर्ट तो करेगा लेकिन वो इतना एक्टिवली ट्रांसपोर्ट नहीं करेगा, मतलब जल्दी से चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह पे नहीं पहुंचाएगा क्योंकि उसके पास बहुत ज़्यादा वर्कलोड होता है, है ना। कहीं पे वो न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसपोर्टेशन कर रहा होता है, कहीं पे वो गैसेस का ट्रांसपोर्टेशन कर रहा होता है, कहीं वो हॉर्मोन्स का ट्रांसपोर्टेशन कर रहा होता है, कहीं किसी चीज़ का ट्रांसपोर्ट कर रहा होता है, ठीक है। तो इतनी सारी एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा थक जाता है। अब थक गया है तो वो क्या करेगा, ऐसे ठुमक ठुमक के बिल्कुल धीरे धीरे चलेगा, ठीक है। अब धीरे धीरे चलेगा लेकिन हमारे जो सेल्स की नीड है, अब मान के चलो मैंने ये भी एग्जांपल दिया था कि हमारे ब्रेन की सेल्स को अब ऑक्सीजन की ज़रूरत है और अगर ब्लड आएगा बिल्कुल धीरे धीरे, ठीक है, अगर ब्लड बिल्कुल धीरे धीरे चल के आ रहा है ब्रेन की सेल्स तक तो तब तक तो ब्रेन सेल डैमेज हो जाएंगी, ठीक है, क्योंकि उनको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है, ऑक्सीजन उनको टाइम पे नहीं मिली तो वो डैमेज हो जाएंगी। और ब्रेन की सेल्स अगर डैमेज होगी या फिर किसी भी बॉडी के पार्ट की किसी भी ऑर्गन की सेल्स डैमेज होगी तो वो हमारे लिए हार्मफुल ही होंगी, ठीक है। तो हम ब्लड को बिल्कुल भी अलो नहीं कर सकते कि वो धीरे धीरे काम करे, ठीक है। तो कोई तो ऐसा होना चाहिए जो इसको डांट के बोले कि हे ब्लड, जल्दी जल्दी से अपना काम कर, जल्दी से ट्रांसपोर्ट कर, जल्दी से ऑक्सीजन को अलग अलग सेल्स तक पहुंचा, उनके अंदर जो as a waste material carbon dioxide है उनको जल्दी जल्दी से लंग्स के पास पहुंचाओ ताकि वो वेस्ट को बाहर निकाल सकें। इसी तरीके से हॉर्मोन्स का भी सिक्रेशन, ठीक है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो सिक्रेशन हो रहे हैं वो कहाँ पे है, हमारे ब्लड स्ट्रीम के अंदर है, ठीक है, ब्लड के अंदर है। और ये ब्लड फ्लो किसके अंदर कर रहा है, हमारी ब्लड वेसल्स के अंदर। और इन सबको जो हमारा ब्लड है उसकी मूवमेंट को कंट्रोल कौन कर रहा है, उसको फास्ट कौन करा रहा है, उसके ऊपर प्रेशर कौन लगा रहा है, ठीक है, वो लगा रहा है हमारा हार्ट। हार्ट क्या करेगा, हमारे ब्लड के फ्लो को तेज करवाने में हेल्प करेगा, ठीक है। जैसे कि मान लो ग्रेविटी की साइड में होगा वहां पे भी पहुंचाने का काम करेगा चीजों को जल्दी, ठीक है। और जो हमारा एंटी ग्रेविटी जब ट्रांसपोर्ट होगा, मतलब मान लो जो हमारे ऊपर की साइड, हार्ट से ऊपर की साइड के जो ऑर्गन्स है, जैसे कि हमारा ब्रेन है, ठीक है, माउथ है, तो उस टाइम उस जगह पे भी तो ब्लड के ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत है, वहाँ पे भी तो सेल्स को किसकी, ऑक्सीजन की भी ज़रूरत है, कार्बन डाइऑक्साइड को वेस्ट को हमें बॉडी से बाहर भी निकालना है, तो उनको भी ज़रूरत है। तो ब्लड क्या करेगा, पूरी बॉडी में सर्कुलेट करेगा। तो एंटी ग्रेविटी जाएगा जब वो, उसको फोर्स तो लगाना पड़ेगा। अब उसको हेल्प कौन करेगा एंटी ग्रेविटी भी जाने में, वो हेल्प करेगा हार्ट, इसके ऊपर प्रेशर लगा के, ठीक है, ताकि इसकी मूवमेंट बहुत ज़्यादा आसानी से हो सके। तो ब्लड वेस्कुलर सिस्टम समझ में आया, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम समझ में आया कि ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम क्या होता है। एक ऐसा सिस्टम होता है जिसके अंदर ब्लड, ब्लड वेसल्स और हार्ट तीनों के तीनों मिलके क्या करेंगे, एक सर्कुलेटरी सिस्टम का निर्माण करेंगे, मतलब पूरी बॉडी के अंदर ब्लड का सर्कुलेशन कराने में हेल्प करेंगे। कौन कौन करेंगे, ब्लड की रिक्वायरमेंट होगी, ब्लड वेसल्स चाहिए होंगे और हार्ट चाहिए होगा। इन तीनों की मदद से हम पूरी बॉडी के अंदर क्या कर सकते हैं, अपने ब्लड को ट्रांसपोर्ट करा सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पे चीज़ों का ट्रांसफर करवा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आ गया लिम्फेटिक सिस्टम। अब ये भी एक सिस्टम है, तो इसके अंदर भी अलग-अलग टाइप के कोई ना कोई कंपोनेंट होंगे। इसके अंदर क्या-क्या चीज़ होती है, इसके अंदर होती है एक तो लिम्फ, ठीक है, एक तो लिम्फ प्रेजेंट होगी, दूसरी कौन, lymphatic vessels, lymphatic vessels present होंगी, और कौन प्रेजेंट होगी इसके अंदर, लिम्फ नोड्स प्रेजेंट होंगी, ठीक है। इतना तो हमने कल भी देख लिया था कि ये ये चीजें यहाँ पे प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। अब हम किसके बारे में पढ़ेंगे, देखो जो हमारा लिम्फेटिक सिस्टम है हमारे सिलेबस के अंदर उसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं दी गई है, और जिसके बारे में ज़्यादा डिटेल में बताया नहीं गया है तो हम पढ़ के उसको करें भी क्या आगे, ठीक है। जब अपकमिंग जो आपकी क्लासेस आएंगी, हायर क्लासेस आएंगी, उनमें जब इसका सिस्टम होगा उसको अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। ऐसी बात नहीं कि लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में बताएंगे नहीं, बताएंगे लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में भी, ठीक है, लेकिन हमारे जो सिलेबस है उसके अंदर हमें ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम को बिल्कुल अच्छे से पढ़ना है कि ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम क्या होता है और ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं। उसके अंदर ब्लड है, ब्लड वेसल्स है और हार्ट है। आज के इस सेशन में हम सिर्फ और सिर्फ किसके बारे में पढ़ेंगे? आज के इस सेशन में हम ब्लड के बारे में पढ़ेंगे कि ब्लड क्या होता है, कितने इसकी कंपोजिशन क्या होती है, ठीक है, इसके अंदर कितनी परसेंटेज में क्या चीज़ प्रेजेंट होती है। तो आज हमें किसके बारे में पढ़ना है? सिर्फ और सिर्फ ब्लड के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो अब देखो ब्लड क्या होता है। ब्लड क्या होता है भाई? ब्लड, ब्लड होता है एक fluid connective tissue. Fluid connective tissue कौन होता है? ब्लड होता है। अब इस फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू का क्या मतलब है? फ्लूइड का मतलब है कोई ना कोई चीज है वो थोड़ी सी लिक्विडिटी की स्टेट में होगी। कनेक्टिव टिश्यू का मतलब है, अब टिश्यू का मतलब है बहुत सारी सेल्स उसके अंदर होंगी, ठीक है। और कनेक्टिव का क्या मतलब है, वो किसी ना किसी चीज को तो कनेक्ट कर रही होगी, मतलब कोई लिक्विड सी ऐसी फॉर्म मिलेगी जो कि क्या कर रही है, मतलब कोई लिक्विडिटी की स्टेट के अंदर कुछ चीजों को जोड़ने का काम कर रही होगी, ठीक है। यही काम तो करता है ब्लड। ब्लड क्या करता है? एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू ही तो है। फ्लूइड क्यों बोला? क्योंकि हमें पता है कि ब्लू, जो हमारा ब्लड होता है वो लिक्विडिटी स्टेट में होता है, ठीक है, एक फ्लूइड की तरह काम करता है। और कनेक्टिव टिश्यू क्यों बोला? क्योंकि ये हमारी बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स को आपस में कनेक्ट करने का भी तो काम करता है ना। जैसे कि हमने एग्जाम्पल लिए थे, ठीक है, लंग्स से किसको कनेक्ट कर रहा है, एक तरीके से इनडायरेक्टली ये लंग्स से ऑक्सीजन लेके टिश्यू सेल्स तक पहुंचा रहा है, तो लंग्स को और डिफरेंट डिफरेंट टाइप पे हमारी बॉडी के अंदर जो टिश्यूज हैं उनको कनेक्ट कर रहा है। हमारी जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वहाँ से न्यूट्रिएंट्स को लेकर के सेल्स तक पहुँचा रहा है, तो वहाँ पे भी एक कनेक्शन बिल्डअप कर दिया इसने, ठीक है। हमारे ब्रेन के अंदर पिट्यूटरी ग्लैंड, हाइपोथैलेमस ग्लैंड है, कोई भी और ग्लैंड्स है, ठीक है, वहाँ से जो हार्मोन्स के सिक्रेशन हो रहे हैं हमारी बॉडी के अंदर उसको डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स तक पहुँचा रहा है, तो ये भी क्या है, एक कनेक्शन बना रहा है ना ये, तो हम क्या बोल देंगे इसको, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू बोल देंगे। इतने बात आई समझ के ब्लड क्या होता है हमारा, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू होता है, ठीक है। अब ब्लड किस किस चीज से बना है, तो हमारा ब्लड है वो किस किस चीज से बना है। अच्छा, उससे पहले एक चीज देखो, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू के बारे में एक और चीज देखो। जब हम बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ कनेक्टिव टिश्यू की, तो कनेक्टिव टिश्यू का मतलब है वहां पे मैट्रिक्स होगा। मैट्रिक्स का मतलब होता है जैसे कि कोई भी लिक्विडिटी मटेरियल होगा, ठीक है, मैट्रिक्स होगा, दूसरी उसके अंदर सेल्स प्रेजेंट होंगी, तीसरी उसके अंदर क्या प्रेजेंट होगी, हमारे फाइबर्स प्रेजेंट होंगी, ठीक है। जो अकेला कनेक्टिव टिश्यू की जब हम बात करते हैं, अकेले इस कनेक्टिव टिश्यू की बात करते हैं, उस कनेक्टिव टिश्यू के अंदर क्या होती हैं, सेल्स भी होती हैं, ठीक है, प्लस में उसमें फाइबर्स भी होती हैं।
फाइबर्स भी होती हैं और मैट्रिक्स भी होता है, मैट्रिक्स भी होता है, ठीक है। ये चीजें प्रेजेंट होती हैं। किसकी बात करें जब हम ओनली कनेक्टिव टिश्यू की बात करें तो कनेक्टिव टिश्यू में क्या होता है, मैट्रिक्स भी प्रेजेंट होगा, सेल्स भी प्रेजेंट होंगी और फाइबर्स भी प्रेजेंट होंगे। लेकिन जब हम बात करते हैं फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू की, तो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू के अंदर क्या आ जाएगा, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू, इस पूरे फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू के अंदर क्या चीजें होंगी, सिर्फ दो चीजें होंगी। कौन कौन सी, as it is matrix present होगा, मैट्रिक्स प्रेजेंट है, प्लस में क्या चीज प्रेजेंट होंगी, सेल्स भी प्रेजेंट होंगी। लेकिन फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू के अंदर कभी भी फाइबर्स प्रेजेंट नहीं होंगी, ठीक है। हमने ब्लड को क्या बताया है, कनेक्टिव टिश्यू नहीं बोला, हमने ब्लड को फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू बोला है। तो इसका मतलब इसमें भी क्या चीजें होंगी, इसमें मैट्रिक्स होगा और सेल्स होंगी। तो इस साइड लिख देते हैं कि यहाँ पे क्या होगा, मैट्रिक्स होगा, और इस साइड क्या प्रेजेंट होंगी, इसमें सेल्स प्रेजेंट होंगी, ठीक है। अब हमारे ब्लड के अंदर जो ये मैट्रिक्स प्रेजेंट है और जो ये सेल्स प्रेजेंट है, उनका कुछ ना कुछ तो स्पेसिफिक नाम होगा। जैसे कि मेरा कुछ स्पेसिफिक नाम है, आपका कुछ स्पेसिफिक नाम है, उस तरीके से इनका भी कोई स्पेसिफिक नाम होगा, ठीक है। अब ब्लड की फॉर्मेशन कौन-कौन कर रही है, एक तो मैट्रिक्स, क्योंकि वो एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, तो इसके अंदर क्या चीजें होंगी, एक तो होगा मैट्रिक्स और दूसरी होंगी इसके अंदर ब्लड की सेल्स प्रेजेंट होंगी, ठीक है। अब ये जो मैट्रिक्स है उसका नाम होता है हमारे ब्लड के अंदर, इसको हम क्या नाम देते हैं, प्लाज्मा। तो हम क्या नाम देंगे, प्लाज्मा। और जो हमारी सेल्स होते हैं उनको हम बोलते हैं ब्लड सेल्स, ब्लड सेल्स। ये दो चीजें हमारे ब्लड के अंदर प्रेजेंट होंगी, ठीक है। अब ये प्लाज्मा क्या चीज होती है, ये प्लाज्मा, अब देखो ये ब्लड जो है इसके अंदर हमने ये भी तो देखना है कि जो इसके दो पार्ट हैं, ब्लड के अंदर क्या-क्या चीजें होती है, एक तो प्लाज्मा होता है, एक ब्लड सेल्स होती है। अब ये कितने कितने अमाउंट में प्रेजेंट होती है, तो देखो पूरे पूरे हमारी बॉडी में जितना भी ब्लड है उस पूरे ब्लड का 55% कौन प्रेजेंट है, 55% प्रेजेंट है उसमें प्लाज्मा। हमारे ब्लड के अंदर 55% तो प्लाज्मा प्रेजेंट है और बाकी का जो 45% रह गया वो कौन प्रेजेंट है, हमारी ब्लड सेल्स प्रेजेंट है, ठीक है। पूरे ब्लड के अंदर मैट्रिक्स का पोर्शन मतलब प्लाज्मा कितना प्रेजेंट है, 55% प्रेजेंट है, और हमारे जो सेल्स प्रेजेंट हैं, जो ब्लड की सेल्स प्रेजेंट हैं वो हमारे ब्लड में कितनी है, उनकी अमाउंट है 45%। इतनी बात आ गई समझ। अब जो प्लाज्मा होता है वो किस चीजों से बना होता है और जो हमारी ब्लड सेल्स होती हैं वो किस किस चीज से बनी हुई होती हैं, ये भी देखना पड़ेगा। अब ब्लड सेल्स बता दी तो ब्लड सेल्स भी तो कुछ टाइप की हो सकती हैं, ठीक है। अब जो प्लाज्मा बताया है उस प्लाज्मा के अंदर भी हो सकता है कि कुछ और चीजें भी हों। अब वो चीजें क्या होंगी, देखो जो हमारा प्लाज्मा होता है उसके अंदर दो चीजें हैं, क्या, एक तो है इसके अंदर वाटर, ठीक है, एक तो है इसके अंदर वाटर और दूसरी चीज इसके अंदर प्रेजेंट है सॉल्ट्स, ठीक है। दूसरी क्या चीज प्रेजेंट है इसके अंदर, कुछ सॉल्ट्स प्रेजेंट है, ठीक है। अब जो ये पानी प्रेजेंट है प्लाज्मा के अंदर, प्लाज्मा कितना प्रेजेंट है, देखो ब्लड के अंदर जो प्लाज्मा प्रेजेंट है वो तो है 55% और जो हमारी ब्लड सेल्स हैं वो है 45%। ये जो परसेंटेज दे रखी है वो ब्लड के हिसाब से दे रखी है कि पूरे ब्लड में प्लाज्मा कितना प्रेजेंट है और हमारी सेल्स कितनी प्रेजेंट है। अब अगर हम बात करें अकेले प्लाज्मा की, ठीक है, जो कि 55% है ब्लड के अंदर, अगर सिर्फ इसकी बात करें हम प्लाज्मा की, तो प्लाज्मा के अंदर दो चीजें प्रेजेंट है, वाटर और सॉल्ट। अब मान के चलो जो हमारा प्लाज्मा है वो 100% है अपनी जगह पे, अपनी जगह पे कितना है, 100% है। इस प्लाज्मा का कितने परसेंट वाटर होगा और कितने परसेंट इसके अंदर सॉल्ट्स प्रेजेंट होंगे। तो देखो जो हमारे प्लाज्मा होता है उस प्लाज्मा के अंदर 90 टू 92% कौन प्रेजेंट है, वाटर प्रेजेंट। अब ये बात थोड़ी सी लिंक कर सकते हो कि देखो प्लाज्मा का कंटेंट हमारे ब्लड के अंदर 55% है, मतलब बहुत ज्यादा अमाउंट है, आधे से ज्यादा हमारे अंदर प्लाज्मा प्रेजेंट है और उस प्लाज्मा के अंदर भी 90 टू 92% वाटर प्रेजेंट है। तो इसका मतलब हमारा जो ब्लड है उसके अंदर ज्यादातर जो कंपोजिशन है वो किससे बनी हुई है, ज्यादातर हमारे ब्लड के अंदर वाटर प्रेजेंट है, पानी प्रेजेंट है। अगर पानी प्रेजेंट है तो पानी खुद एक लिक्विड होता है, तो हमारा ब्लड भी कैसा है, फ्लूइड की स्टेट में है या नहीं है, है ना। तो हम क्या बोल सकते हैं कि ब्लड जो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है वो फ्लूइड की स्टेट में क्यों प्रेजेंट है, क्योंकि इसके प्लाज्मा में 90 टू 92% क्या प्रेजेंट है, वाटर प्रेजेंट है, ठीक है। जैसे कि आटा लगाते हैं, अगर मान लो हमने थोड़ा सा आटा लिया है, एक कटोरी आटे के अंदर अगर हम 4 कटोरी पानी डाल देंगे तो वो बह जाएगा ना, तो एक तरीके से वो क्या बन जाएगा, फ्लूइड टाइप से लिक्विड टाइप से बन जाएगा, ठीक है। तो वो क्या होता है, वो भी एक फ्लूइड टाइप का स्ट्रक्चर होता है और वो बह के चलता है। तो इसी तरीके से हमारा ब्लड भी तो बह के चलता है, ठीक है। तो इतनी बात आई समझ में कि हमारे प्लाज्मा के अंदर 90 टू 92% क्या प्रेजेंट है, वाटर प्रेजेंट है, और बाकी चीज, बाकी जो हमारा बच गया कितना, 8 से 6%, 8 टू 6% क्या प्रेजेंट है इसके अंदर, सॉल्ट्स प्रेजेंट है, मतलब अदर कंटेंट प्रेजेंट है। अब ये जो सॉल्ट है इसके अंदर क्या-क्या चीजें आ जाएंगी, देखो अब ये जो सॉल्ट प्रेजेंट बताए हैं इस सॉल्ट के अंदर क्या-क्या चीजें आएंगी। इस सॉल्ट के अंदर प्रेजेंट है नंबर 1 CO2, ठीक है, CO2 भी इसी के अंदर आ गई। हमारे ब्लड के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, ये चीजें घुली हुई होती हैं या नहीं होती है? होती हैं। ये जो घुली हुई चीजें हैं ये प्लाज्मा के कंटेंट के अंदर काउंट होती हैं, ठीक है। अब इसके अंदर कौन-कौन सी चीजें प्रेजेंट होंगी? CO2 प्रेजेंट होगी, ठीक है, ऑक्सीजन प्रेजेंट होगी, और क्या चीज, न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होंगे, न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होंगे। कहाँ से लेके आए थे? कार्बन डाइऑक्साइड और जो ऑक्सीजन है वो तो हम लंग्स से उठा के लेके आए थे, ठीक है, लंग्स से ऑक्सीजन को उठा के लेके आए थे और कार्बन डाइऑक्साइड टिश्यू सेल्स से जनरेट हुई थी। उसके बाद जो हमने न्यूट्रिएंट्स यहाँ पे काउंट किए हैं वो न्यूट्रिएंट्स कहाँ से आए हैं? हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन से आए हैं, ठीक है। जिसको इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल में समझना है तो वो पीछे के लेक्चर देख सकता है। अब यहाँ पे बार-बार सारी चीज़ें डिटेल में नहीं बता सकते, सारी चीज़ें बार-बार रिपीट हो रही हैं, तो जिसने पहले के सेशंस देखे हैं उसको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो अब इसके अंदर और क्या चीज़ें प्रेजेंट होंगी? इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं कुछ सॉल्ट्स भी, ठीक है, कुछ एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स भी, कुछ एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स भी प्रेजेंट होंगे। अब एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट का क्या मतलब है? एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट का मतलब है ऐसे प्रोडक्ट्स, ठीक है, या फिर ऐसे कंपाउंड्स जो हमारी बॉडी के अंदर बने हैं लेकिन वो हमारे लिए टॉक्सिक हैं, उनको हमारी शरीर से बाहर निकालने की ज़रूरत है। तो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट वो, अब एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट के अंदर भी कौन-कौन आ जाएंगे? जैसे कि यूरिया आ जाएगा, ठीक है, यूरिक एसिड आ जाएगी, यूरिक एसिड आ जाएगी, अमोनिया आ जाएगा, जो हमारी बॉडी के अंदर, जो हमारी बॉडी के अंदर अलग-अलग, अ, जो एक्टिविटीज़ होती हैं सेल्स की, टिश्यूज़ की, अब जितनी भी यूजफुल एक्टिविटीज़ होंगी हमारी एनर्जी को जनरेट करने के लिए, अगर कहीं पे कोई अच्छा काम हो रहा है तो वहाँ पे कोई ना कोई तो एज अ वेस्ट प्रोडक्ट भी जनरेट हो रहा होगा। तो ये जो यूरिया है, यूरिक एसिड है, अमोनिया है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ये एज अ वेस्ट प्रोडक्ट हमारी बॉडी के अंदर प्रोड्यूस हुए हैं, उनको ट्रांसपोर्ट करने का काम ब्लड कर रहा है। और ब्लड के भी कौन से पोर्शन में है वो, वो सारी चीज़ें जो घुल के आई हैं ब्लड स्ट्रीम में ट्रेवल करती हैं, वो हमारे ब्लड के प्लाज्मा पोर्शन के अंदर प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। और क्या-क्या चीज़ें प्रेजेंट होती हैं इसके अंदर? देखो, हमने हॉर्मोन्स का भी जिक्र किया था कि हमारे ब्लड स्ट्रीम के अंदर वो हॉर्मोन्स जो हैं वो ट्रेवल करते रहते हैं उनकी टारगेट साइट तक पहुंचने के लिए। तो क्या-क्या चीज़ें प्रेजेंट होंगी? और हॉर्मोन्स भी प्रेजेंट होंगे, ठीक है। अगर कोई एक दो चीज़ स्किप हो गई होगी तो आगे इसकी एक चार्ट भी बना रखा है, वहां से हम देख लेंगे। तो कुल मिला के क्या समझने की जरूरत है कि जो हमारा ब्लड होता है वो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है। जो ब्लड है वो हमारा दो चीजों से बना है, क्योंकि वो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है तो उसके अंदर एक मैट्रिक्स प्रेजेंट होगा और सेल्स प्रेजेंट होंगी, ठीक है। मैट्रिक्स और सेल्स प्रेजेंट है तो हमारे ब्लड के अंदर जो मैट्रिक्स है उसको हमने नाम दे दिया है प्लाज्मा, और जो हमारी सेल्स हैं वो हमने बोल दी हैं ब्लड सेल्स प्रेजेंट हैं, ठीक है। अब प्लाज्मा के अंदर भी हमने कंपोजिशन बता दी कि जो प्लाज्मा है वो 90 टू 92% किसका है, वाटर से बना हुआ है और प्लाज्मा के अंदर कुछ क्या चीजें प्रेजेंट है, कुछ सॉल्ट्स प्रेजेंट हैं, ठीक है, कुछ मटेरियल प्रेजेंट है जो कि 6 से 8 की परसेंटेज में प्रेजेंट होते हैं प्लाज्मा के अंदर। उनमें कौन-कौन सी चीजें आ जाएंगी, कार्बन डाइऑक्साइड हो गई, ऑक्सीजन हो गई जो कि ट्रेवल करती रहती है, न्यूट्रिएंट्स हो गए, सॉल्ट हो गए, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट हो गए, हॉर्मोन्स हो गए, ठीक है, और क्या हो गए, एंजाइम्स भी इसके अंदर आ जाएंगे, ठीक है, एंजाइम्स भी इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। ये सारी चीजें क्या होंगी, हमारे प्लाज्मा के अंदर प्रेजेंट होंगी। अगर प्लाज्मा भी, भी पूछ ले कौन से पोर्शन के अंदर, तो प्लाज्मा का भी जो 6 से 8 परसेंटेज में प्रेजेंट है हमारे सॉल्ट का, उसके अंदर प्रेजेंट हो जाएंगी, ठीक है। ये तो थी बात किसकी, प्लाज्मा की। अब ब्लड के अंदर क्या होता है, देखो अब जो हमारी ब्लड के अंदर दो चीजें प्रेजेंट थी, एक मैट्रिक्स और एक सेल। वो सेल्स किस किस टाइप की होंगी, हमारी बॉडी के अंदर ब्लड के अंदर जो सेल्स होंगी वो कौन कौन से टाइप की होंगी। एक तो होगी हमारी आरबीसी, ठीक है, रेड ब्लड सेल्स, दूसरी होंगी हमारी व्हाइट ब्लड सेल्स, ठीक है, व्हाइट ब्लड सेल्स, और तीसरी प्रेजेंट होंगी हमारी प्लेटलेट्स, तीसरी प्रेजेंट होंगी प्लेटलेट्स, ठीक है। रेड ब्लड सेल्स क्या होती हैं, रेड ब्लड सेल्स नाम से पता चल रहा है कि इसके अंदर रेड कलर होता है। अब वो रेड कलर किसकी वजह से है, वो रेड कलर प्रेजेंट है हमारा हीमोग्लोबिन की वजह से। अब फिर उसके बाद क्या आ गया, व्हाइट ब्लड सेल्स, उसके बाद आ गई प्लेटलेट्स, ठीक है। इन सारे के सारे जो स्ट्रक्चर्स हैं हमारे, उनके बारे में बिल्कुल डिटेल में स्टडी हमें करनी है, ठीक है। तो अब जो हमारी यहाँ पे तो बिल्कुल शॉर्ट में इंट्रोडक्शन देख लो कि प्लेटलेट्स क्या होती हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स क्या होती है, रेड ब्लड सेल्स क्या होती हैं। रेड ब्लड सेल्स जो हमारी प्रेजेंट होंगी, जो हमारी आरबीसीज प्रेजेंट होंगी, वो क्या होती हैं, उनका नाम होता है रेड ब्लड कॉर्पल्सिस, ठीक है। रेड ब्लड सेल्स बोल दो या फिर red blood, red blood cells बोल दो या कॉर्पल्सिस बोल दो, ठीक है, रेड ब्लड सेल्स होती हैं, ठीक है। इनको हम और क्या नाम से जानते हैं, इनको हम इरिथ्रोसाइट्स के नाम से जानते हैं, इरिथ्रोसाइट्स, ठीक है, वाई आएगा यहाँ, इरिथ्रोसाइट के नाम से हम आरबीसीज को जानते हैं। इनका जो ये रेड कलर है वो रेड कलर किसकी वजह से है, रेड कलर एक पिगमेंट की वजह से है। हमारी बॉडी के अंदर कहीं पे भी कोई भी कलर प्रेजेंट होगा तो वो कलर किसकी वजह से होगा, किसी ना किसी पिगमेंट की वजह से होता है, ठीक है। जैसे कि रेड कलर है वो किसकी वजह से है, एक हीमोग्लोबिन नाम की पिगमेंट की वजह से है।
ठीक है, हमारी जो स्किन का कलर है, ठीक है, स्किन का कलर किसी का डार्क होता है, किसी का लाइट होता है, ठीक है, तो वो भी किसकी वजह से, पिगमेंट्स की वजह से होता है। ठीक है, तो पिगमेंट का क्या मतलब है, हमारी बॉडी के अंदर कोई ना कोई ऐसा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगा, ठीक है, जो कि उसको कलर प्रोवाइड करेगा। ठीक है, हमारी जो बॉडी का कलर है वो डार्क मेलेनिन की वजह से होता है। मेलेनिन नाम की पिगमेंट होती है जिसके कारण डार्क कलर हमारी बॉडी का आता है। ठीक है, वो मेलेनिन जो पिगमेंट होती है वो सनलाइट में ज़्यादा एक्टिव हो जाती है, इसी वजह से धूप में थोड़ा सा डार्क कलर हो सकता है। ठीक है, तो अब रेड ब्लड सेल्स के को हम इरिथ्रोसाइट भी बोल सकते हैं, और इसके अंदर रेड क्यों है ये ब्लड सेल्स, क्योंकि इसके अंदर एक पिगमेंट पिगमेंट प्रेजेंट है जिसका नाम है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन नाम की इसमें पिगमेंट प्रेजेंट है जिसके कारण इसका रेड नाम पड़ा। ठीक है, अब इसका काम क्या होता है, देखो हीमोग्लोबिन का क्या काम है, हीमोग्लोबिन का काम है हमारे ब्लड को एक तो रेड कलर प्रोवाइड कराने का, दूसरी चीज जो हमारी रेड ब्लड सेल्स हैं, ठीक है, रेड ब्लड सेल्स हैं वो क्या करती हैं, रेड ब्लड सेल का काम होता है ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करवाना। ठीक है, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करवाना। ठीक है, जो हमारी हीमोग्लोबिन होती है वो हीमोग्लोबिन क्या करती है, हमारे ऑक्सीजन के साथ में बाइंड हो जाती है। एक चीज का पता होगा कि हीमोग्लोबिन है वो एक तो आयरन के पार्ट से, एक तो आयरन के पार्ट से प्लस प्रोटीन पार्ट। ठीक है, जो हमारी हीमोग्लोबिन होती है वो दो चीजों से मिलके बनी हुई होती है, किससे, एक तो उसके अंदर आयरन प्रेजेंट होता है, दूसरे उसके अंदर कुछ प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं। अब ये आयरन और प्रोटीन मिलके क्या कर देते हैं, हीमोग्लोबिन के स्ट्रक्चर का निर्माण कर देते हैं, और हीमोग्लोबिन क्या करती है, अपने साथ में ऑक्सीजन को बाइंड कर लेती है। ठीक है, जैसे कि ब्लड सर्कुलेट करता करता जब लंग्स के पास जाएगा, अब जब लंग, लंग्स के पास ब्लड गया है तो ब्लड के अंदर तो आरबीसीज भी हैं, आरबीसीज के अंदर हीमोग्लोबिन भी है। हीमोग्लोबिन के टच में जब भी लंग्स के अंदर जो हवा बैठी हुई है जिसके अंदर बहुत सारी ऑक्सीजन है, उसमें से ऑक्सीजन को पकड़ पकड़ के अपने साथ में चिपका लेगी, एक तरीके से वो बाइंड कर लेगी। जब हीमोग्लोबिन के साथ में, जब हीमोग्लोबिन के साथ में ऑक्सीजन बाइंड हो जाएगी, ठीक है, जब हीमोग्लोबिन के साथ में ऑक्सीजन बाइंड हो जाएगी तो वो क्या बना देगी, ऑक्सी हीमोग्लोबिन। ठीक है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना देगी। अब इसको टिश्यू सेल्स तक जा करके ये क्या कर देंगे, इस ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट कर देंगे, वहां पे इसको रिलीज कर देंगे। ठीक है, तो हमारे जो रेड ब्लड सेल्स हैं उनका क्या काम है, उनका दूसरा नाम है इरिथ्रोसाइट। ठीक है, और हमारे जो रेड ब्लड सेल्स हैं उसमें एक पिगमेंट प्रेजेंट होती है हीमोग्लोबिन नाम की, जिसके कारण उसका जो कलर है ब्लड का वो हमें रेड दिखाई देता है।
हीमोग्लोबिन हमारा आयरन से और प्रोटीन पार्ट से मिलके बना हुआ है और हीमोग्लोबिन क्या करती है, ऑक्सीजन को अपने साथ बाइंड करने की कैपेसिटी रखती है, जिसके कारण हमारा जो ब्लड है वो ऑक्सीजन का जो ट्रांसपोर्टेशन करता है वो किसकी हेल्प से करता है, आरबीसीज के अंदर जो हीमोग्लोबिन प्रेजेंट है उसकी वजह से ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट ये कर पाता है। ठीक है, हमारी जो आरबीसीज होती है उनका लाइफ स्पेन होता है 120 डेज का। ठीक है, 120 डेज का क्या होता है, आरबीसीज का लाइफ स्पेन होता है। ठीक है, तो थोड़ा बहुत हमने रेड ब्लड सेल्स के बारे में जान लिया। दूसरी चीज आती है हमारी किसकी, व्हाइट ब्लड सेल्स की। ठीक है, डब्ल्यूबीसीज क्या होती हैं? ठीक है, डब्ल्यूबीसीज क्या होती हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स होती हैं। सबसे पहले तो इनका जो नाम है, इन व्हाइट ब्लड सेल्स को हम और किस नाम से जानते हैं, सोल्जर ऑफ बॉडी। ठीक है, सोल्जर्स ऑफ बॉडी। ठीक है, सोल्जर के नाम से क्यों जानते हैं, क्योंकि जो हमारी व्हाइट ब्लड सेल्स हैं वो हमारी बॉडी को डिजीज, जो डिजीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनसे लड़ने की इनके अंदर एबिलिटी होती है। ठीक है, ये उनसे फाइट करते हैं, इसीलिए हम उसको क्या बोलते हैं, सोल्जर ऑफ आवर बॉडी। ठीक है, हमारे बॉडी के सोल्जर कौन है, हमारे डब्ल्यूबीसीज। ठीक है, व्हाइट ब्लड सेल्स, ये क्या करेंगी, उनसे फाइट करके अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट करेंगी डिजीज से। ठीक है, बचाएँगी हमें डिजीज होने से। जो व्हाइट ब्लड सेल्स हैं उनका कलर व्हाइट क्यों होता है, देखो अगर हम इसको ये बोलेंगे कि ये तो बेरंग है, जैसे कि हमारी आरबीसीज थे उनके अंदर हीमोग्लोबिन पिगमेंट थी, तो हमने बोल दिया कि ये कलरफुल है। ठीक है, और इसके अंदर रेड कलर की पिगमेंट है, इसके कारण जो आरबीसीज है उनका रेड कलर है। अब व्हाइट ब्लड सेल्स है उनके अंदर तो कोई कलर नहीं है, लेकिन अगर हम इसे बेरंग बोलेंगे तो ये सुनने में थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा, तो बेरंग बोलने से अच्छा है हम इसको अब क्या बोल दें, व्हाइट ब्लड सेल्स, क्योंकि व्हाइट कलर के अंदर भी कोई कलर नहीं होता है। ठीक है, तो हमने इसलिए क्या बोल दिया, इसको व्हाइट ब्लड सेल्स बोल दी। इतनी बात आई समझ। दूसरी हमने सोल्जर ऑफ बॉडी बोला है, क्यों, क्योंकि ये हमें डिजीज से प्रोटेक्ट करने का काम करती है, ये फाइट करती है ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म से जो हमारी बॉडी के अंदर डिजीज कॉज कर रहे हैं। अब वो जो डिजीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो चाहे कैसे भी हों, ठीक है, चाहे उनकी सेल्स को तोड़ करके इसको क्या करना हो, हमारी बॉडी की रक्षा करनी हो, ठीक है, या फिर डायरेक्टली उनको ब्रस्ट करना हो, ठीक है, तो वो हम आगे जब इसके टाइप देखेंगे कि किस किस टाइप की होती हैं हमारी डब्ल्यू बी सीज, तो उसके अंदर हम क्या देख लेंगे कि किस किस टाइप की है और हर एक टाइप का इनका काम क्या है, किस तरीके से हमारी बॉडी को डिजीज से प्रोटेक्ट करते हैं। एक और चीज डब्ल्यूबीसी के अंदर एक हिपेरिन नाम का एक हिपेरिन नाम का प्रोटीन भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। एक हिपेरिन प्रेजेंट होता है, वो हिपेरिन क्या करता है, हिपेरिन हमारी बॉडी के अंदर, देखो जैसे कि किसी को चोट लग जाती है तो थोड़ी देर के बाद वहां पे जम सा जाता है खून, ठीक है, थोड़ा सा खून क्या हो जाता है, जम जाता है। अब वो जो खून जमता है ना, वो किस लिए जमता है, क्योंकि देखो अगर हमारी बॉडी में कहीं पे भी कट लग गया तो उस कट के थ्रू क्या हो सकता है, बहुत सारा हमारा ब्लड का लॉस हो सकता है, ठीक है। अब वो जो ब्लड का लॉस हो सकता है, हमारी बॉडी बिल्कुल भी अलाउ नहीं करेगी कि सारा का सारा ब्लड वहां से चला जाए। अगर सारा का सारा ब्लड वहां से चला जाएगा तो हमारे बॉडी के अंदर जो ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है और जो हमारे न्यूट्रिएंट्स हैं, उनका ट्रांसपोर्ट और कोई नहीं करता, ठीक है। तो ब्लड हमारी बॉडी से बाहर ना जाए उसके लिए क्या होता है, हमारी क्लॉटिंग हो जाती है ब्लड की, ठीक है। अब जब अगर हमारे इंजरी हुई है, कोई चोट लगी है, उस टाइम पे अगर हमारा खून का थक्का जम रहा है या फिर क्लॉटिंग हो रही है ब्लड की, तो वो तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर मान के चलो हमारी बॉडी के अंदर पूरे के अंदर सर्कुलेट किए जा रहा है ब्लड, ठीक है, हमारी बॉडी की सेल्स के अंदर, अब मान के चलो हमारे हाथ की सेल्स को क्या चाहिए है, ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है, और ब्लड क्या कर रहा है, ऑक्सीजन को लेके आ रहा है, ठीक है। अगर मान लो हमारे बॉडी के बीच में जिस ब्लड वेसल्स के अंदर ब्लड फ्लो कर रहा है, अगर उनके बीच में क्लॉटिंग हो जाए, फिर बीच में क्लॉटिंग हो जाएगी तो क्या होगा, बीच में क्लॉटिंग होने की वजह से जो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट हो रहा है ब्लड के थ्रू वो रुक जाएगा, और अगर ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट नहीं हो पाएगा ब्लड के थ्रू तो हमारी बॉडी के अंदर क्या होगा, उस टिश्यू सेल्स तक या फिर उन सेल्स तक ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगी। ऑक्सीजन के ना पहुंचने के कारण वो जो सेल्स हैं वो क्या हो जाएंगी, बिल्कुल डैमेज हो जाएंगी, डेड हो जाएंगी, जिसके कारण हमारा टिश्यू, हमारा ऑर्गन, ठीक है, कुछ भी डैमेज हो सकता है, ठीक है। तो इस चीज को ना हो हमारी बॉडी के अंदर जब हमें रिक्वायरमेंट नहीं है क्लोटिंग की, तो हमारी जो ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है, ब्लड वेसल्स के अंदर तो वैसे भी क्लॉटिंग की जरूरत नहीं होती, क्लॉटिंग की जरूरत होती है हमारे बॉडी के आउटर सरफेस पे जब कट लग जाता है, ठीक है। तो हमारी बॉडी के अंदर जो कंटिन्यूअसली ब्लड वेसल्स के अंदर जो ब्लड फ्लो कर रहा है उसके अंदर कोई भी क्लॉटिंग ना हो तो उसको प्रिवेंट कौन करेगा, उसको प्रिवेंट करेगा हमारा हिपेरिन। तो हिपेरिन क्या है, हिपेरिन हमारी बॉडी के अंदर एंटीकोएगुलेंट का काम करेगा। एंटी कोएगुलेंट का काम कौन करेगा, हिपेरिन। हिपेरिन क्या करेगा, हमारी बॉडी के अंदर थक्का जमने से बचाएगा, हमारी बॉडी के अंदर ब्लड क्लोटिंग ना हो ब्लड वेसल्स के अंदर, इससे हमें प्रिवेंट करेगा, पूरे ब्लड को स्मूथली चलने के लिए छोड़ देगा, ठीक है। अगर हिपेरिन की क्वांटिटी अच्छी खासी है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर हिपेरिन की हमारी बॉडी के अंदर कमी है तो हमारी ब्लड वेसल्स के अंदर क्या हो सकता है, क्लॉटिंग हो सकती है, जिसके कारण ब्लड की जो वेसल्स हैं, उनके अंदर साइज़ कम हो जाएगा और ब्लड का फ्लो अच्छे से नहीं हो पाएगा, ठीक है? इससे अलग अलग टाइप की डिज़ीज़ होने की संभावना रहती है, उनके बारे में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है? तो डब्ल्यू के बारे में ये चीज़ समझ में आई। तीसरी चीज़ क्या होती है? तीसरी चीज़ होती है प्लेटलेट्स, ठीक है? तीसरी चीज़ क्या प्रेजेंट होगी हमारी बॉडी के अंदर? तीसरी चीज़ प्रेजेंट होती है, यहीं पे बता देती हूँ, प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स क्या होती हैं? प्लेटलेट्स हमारे ब्लड का एक पार्ट होती हैं, ठीक है? ब्लड का एक पार्ट होती है, ठीक है? ब्लड में क्या चीजें बताई थी? एक तो प्लाज्मा बताया था, दूसरी सेल्स बताई थी। अब उन वो सेल्स कितनी प्रेजेंट थी? अब ये तीनों की तीनों जो सेल्स हैं वो 45% प्रेजेंट हैं, ठीक है? 45% की अमाउंट में प्रेजेंट है, ठीक है? अब उस 45% में से ये तीनों को हमने क्या करना है? परसेंटेज में डिवाइड करना है, ठीक है? अब ये जो 45 प्रेजेंट है उसमें से 45% में से 44% तो हमारी आरबीसीज ही प्रेजेंट होती हैं ब्लड के अंदर। इन 45% में से भी 44% तो हमारी आरबीसीज प्रेजेंट होती हैं और जो बाकी का एक परसेंट रह गया उसमें हमारी डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स प्रेजेंट होती हैं। तो ये क्या आ गई? एक परसेंट के अंदर कौन आ गई हमारी? डब्ल्यूबीसी, व्हाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स आ गई, ठीक है? तो ज्यादा अमाउंट किसकी होगी? ज्यादा अमाउंट हमारी बॉडी के अंदर किसकी होगी? रेड ब्लड सेल्स की होगी, ठीक है? कौन सी में? ब्लड सेल्स की कंपोजिशन, ठीक है? अच्छा, अब इन प्लेटलेट्स का क्या काम होता है? प्लेटलेट्स का काम होता है जैसे कि अब जो हमारी बॉडी में क्लॉटिंग का जो सिस्टम बताया था कि अगर कहीं पे भी कट लग गया तो उस टाइम पे क्या होगा, वहां पे कट लग गया तो वहां पे ब्लड का एक्सेसिव फ्लो ना हो उसके लिए वहां पे थक्का जम जाएगा, क्लॉटिंग हो जाएगी। अब उस क्लॉटिंग के अंदर जो हेल्प करेगा वो करेगी हमारी प्लेटलेट्स, ठीक है? जैसे कि थर्म प्रोथ्रोम्बिन होती है, ठीक है? अलग अलग टाइप की जो सेल्स होती हैं वो क्या करती हैं वहां पर जा करके फाइब्रिनोजन होता है, ठीक है? वो सारी वहां पे जाके क्या करती हैं, खून का थक्का जमाने में हेल्प करती हैं। तो प्लेटलेट्स का क्या काम होता है? प्लेटलेट्स का काम होता है हमारी बॉडी के अंदर एक तो थक्का जमवाने का काम होता है, ठीक है? ये हमारे ब्लड के एक्सेसिव जो क्या होता है, लॉस होता है, उससे हमें प्रिवेंट करती हैं, ठीक है? तो ये हो गया हमारा प्लेटलेट्स का काम, ठीक है? और ये हमारी बॉडी को डिजीज से भी बचाने की कोशिश करती हैं, ठीक है? अब जितनी भी चीजें हमने पढ़ी हैं अब उसको रिटर्न फॉर्म में किस तरीके से करना है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले क्या है, circulatory system in human beings. हमारे बॉडी के अंदर जो सर्कुलेटरी सिस्टम है वो किस तरीके से काम कर रहा है, ठीक है? सर्कुलेटरी सिस्टम क्या होता है? Transportation is a life process. जो हमारी सर्कुलेटरी सिस्टम है वो क्या है, एक LIFE PROCESS है। अब LIFE PROCESS क्यों बोली? क्योंकि ये एक ऐसी प्रोसेस है जो अगर कुछ टाइम के लिए भी अगर बंद हो गई, ठीक है, तो हमारी लाइफ हमको हमारी लाइफ इम्पॉसिबल हो जाएगी, हम सरवाइव आसानी से नहीं कर पाएँगी। ठीक है, अब इस ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम की वजह से ही क्या हो रहा है, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम की वजह से ही हमारी ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट हो रहा है। इसी की वजह से हमारे क्या हो रहे हैं, हार्मोन्स का ट्रांसपोर्ट हो रहा है। ठीक है, अगर ऑक्सीजन हमारी टिश्यू सेल्स तक नहीं पहुंची तो हमारी बॉडी क्या हो जाएगी, बॉडी की सेल्स डैमेज होना शुरू हो जाएंगी, टिश्यूज डैमेज होना शुरू हो जाएंगे। ठीक है, जिसके कारण हमारी पूरी बॉडी डिस्ट्रॉय हो सकती है। तो एक ऐसी प्रोसेस है सर्कुलेटरी सिस्टम, जो सर्कुलेशन की प्रोसेस है वो एक ऐसी प्रोसेस है जो कि हमारी बॉडी के लिए इसेंशियल है, इसीलिए हमने इसको life process बोला। In which a substance is synthesized or absorbed in one part of organism and carried to other part. ठीक है, इस सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर क्या करते हैं, हमारी बॉडी के अंदर ही एक पार्ट के अंदर क्या होगा, किसी चीज की सिंथेसाइज होगी। ठीक है, मतलब कोई चीज बनेगी, उस चीज को जहां पे हमने बनाया है वहां पे जरूरत ना हो करके बाकी बॉडी पार्ट्स को भी जरूरत है। ठीक है, तो जिन पार्ट्स को जरूरत है उन तक वो जहां पे वो चीज बनी है, वो सब्सटेंस की फॉर्मेशन हुई है, उसको उठा करके जहां पे उसकी जरूरत है, इसेंशियल है, वहां पे पहुंचाना पड़ेगा। उसी को हम क्या बोलते हैं, ट्रांसपोर्ट करना बोलते हैं। तो ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है, हमारी बॉडी के अंदर कोई भी सब्सटेंस है वो सिंथेसाइज हुए हैं और उनको एक पार्ट से लेकर के जहां से वो सिंथेसाइज हुए हैं वहां से लेकर के जहां पे उसकी जरूरत है उस दूसरे पार्ट तक पहुंचाने को हम क्या बोलेंगे, ट्रांसपोर्टेशन बोलेंगे। For the process of transportation in human body, human have a proper transport system. हमारी बॉडी के अंदर जो ये अलग-अलग टाइप के सब्सटेंसेस हैं जिनको एक जगह से दूसरी जगह पे पहुंचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसके लिए ह्यूमन बॉडी के अंदर एक बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज किया गया है सर्कुलेटरी सिस्टम। ठीक है, हमारी बॉडी के अंदर क्या किया गया है, प्रॉपर ट्रांसपोर्ट सिस्टम को बनाया गया है। ठीक है, हमारी बॉडी के अंदर ऑटोमेटिकली क्या है, एक बहुत अच्छा सा खूबसूरत सा क्या है, ट्रांसपोर्ट सिस्टम है। उस ट्रांसपोर्ट सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, उस ट्रांसपोर्ट सिस्टम को हम बोलते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम। ठीक है, सर्कुलेटरी सिस्टम बोलते हैं। अब इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शनल पार्ट तो हमने देख लिया कि सर्कुलेटरी सिस्टम क्या होता है। तो यहाँ पे देख लो जो हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम है उसके अंदर क्या-क्या चीजें प्रेजेंट होंगी, उसके अंदर तीन चीजें प्रेजेंट होंगी। एक तो हमारा ब्लड प्रेजेंट होगा, दूसरी हमारी वेसल्स प्रेजेंट होंगी, और ये वेसल्स भी कौन सी हैं, हमारी ब्लड वेसल्स हैं। ठीक है, तो ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होंगी और तीसरी क्या चीज प्रेजेंट होगी हमारी बॉडी के अंदर, सर्कुलेटरी सिस्टम में हार्ट प्रेजेंट होगा। ये तो ये तीनों चीज मिलके क्या करेंगी, इस सर्कुलेटरी सिस्टम का निर्माण कर देंगी। इतनी बात आई समझ के सर्कुलेटरी सिस्टम क्या होता है। एक जगह से जो सब्सटेंस की फॉर्मेशन हुई है हमारी बॉडी में, उसको हमारी ही बॉडी के दूसरे पार्ट में जहां पे उसकी जरूरत है उस सिंथेसाइज्ड सब्सटेंस की, वहाँ पर पहुंचाना, इसी को हम क्या बोलते हैं? ट्रांसपोर्ट। और हमारी बॉडी में डिफरेंट डिफरेंट सब्सटेंसेस को एक जगह से दूसरी जगह पे पहुँचाने के लिए बहुत ही अच्छा खूबसूरत सा क्या बनाया गया है? ट्रांसपोर्ट सिस्टम, जिसको हमने क्या नाम दे रखा है? सर्कुलेटरी सिस्टम उसको नाम दे रखा है। अब वो जो हमारी बॉडी के अंदर सर्कुलेटरी सिस्टम है उसके अंदर तीन चीजें प्रेजेंट होती हैं, दो नहीं तीन, तीन चीजें प्रेजेंट होती हैं। कौन कौन सी? एक तो ब्लड, दूसरा ब्लड वेसल्स और तीसरा हार्ट प्रेजेंट होता है। ठीक है, अब किसकी स्टडी करेंगे आगे? ओहो, ये तो अभी बनाए थे। देखो अब जो ये सर्कुलेटरी सिस्टम है, अब ये बता दिया कि इसने कि सर्कुलेटरी सिस्टम क्या होता है, ठीक है, और भी अच्छे से बता दिया कि हमारा जो सर्कुलेटरी सिस्टम है उसके अंदर क्या-क्या चीजें थी, ब्लड, ब्लड वेसल्स और हार्ट प्रेजेंट था। तो अब जो हमारा ब्लड है उसके बारे में इसने जिक्र किया है कि जो हमारा ब्लड होता है वो क्या होता है और किस तरीके से उसकी कंपोजिशन होती है, ब्लड के बारे में सब कुछ बताया गया है। ठीक है, अब ब्लड क्या होता है? एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू होता है। अच्छे से इसको मैं एक्सप्लेन कर भी चुकी हूँ कि फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू का क्या मतलब है, कि फ्लूइड टिश्यू के, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू के अंदर क्या-क्या चीजें प्रेजेंट होंगी। एक तो मैट्रिक्स प्रेजेंट होगी प्लस कुछ सेल्स प्रेजेंट होंगी। ठीक है, इसके अंदर फाइबर्स नहीं प्रेजेंट होंगी, क्यों? क्योंकि ये कनेक्टिव टिश्यू नहीं है, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है। ठीक है, तो इसके अंदर ये दो चीजें प्रेजेंट होंगी। Fluid tissue is also known as, as vascular tissue. ठीक है, इसको हम वेस्कुलर टिश्यू के नाम से भी जानते हैं। It consist of fluid matrix in which suspended free floating cells. यही बात बताई है कि इसके अंदर क्या प्रेजेंट होगा, मैट्रिक्स प्रेजेंट होगा और उसके अंदर ये जो सेल्स हैं वो फ्लोट करती रहेंगी। ठीक है, मैट्रिक्स होगा उसके अंदर सेल्स क्या करती रहेंगी, फ्लोट करती रहेंगी, तैरती रहेंगी। इसका मतलब क्या है, जो मैट्रिक्स है उसकी अमाउंट ज्यादा होगी और जो सेल्स हैं उनके ब्लड के अंदर अमाउंट कम होगी। तो मैट्रिक्स कितना प्रेजेंट है, 55% प्रेजेंट है, और जो हमारे फ्लोटिंग सेल्स हैं वो 45% प्रेजेंट है। ठीक है, ब्लड के अंदर। The matrix is devoid of fibres. ठीक है, इसका मतलब क्या है, इस मैट्रिक्स के अंदर कभी भी फाइबर्स प्रेजेंट नहीं होंगे। फाइबर्स क्यों प्रेजेंट नहीं है? क्योंकि कनेक्टिव टिश्यू नहीं है, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है। ठीक है, यही बात अभी बताई थी। Flow freely and not secreted by the cells it contain. ठीक है, जो हमारा जो हमारा मैट्रिक्स होगा वो बिल्कुल फ्रीली फ्लो करता रहेगा। ठीक है, and is not secreted by the cells it contain. ठीक है, इस बॉडी, इसके अंदर जो सेल्स प्रेजेंट हैं वो जो अपना ट्रांसपोर्ट का सिस्टम है वो करती रहेंगी। और क्या चीज होगा, फ्लूइड टिश्यू include blood and lymph. जो हमारे ये टिश्यू होते हैं, ठीक है, जो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, वो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू हमारी बॉडी में क्या बताए थे, दो होते हैं। एक तो ब्लड कनेक्टिव टिश्यू हो गया, मतलब ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया, एक लिम्फेटिक सिस्टम हो गया, ठीक है। तो उन्हीं का अभी यहाँ पे जिक्र किया है कि जो हमारे जो फ्लूइड टिश्यू होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, कौन से, एक तो ब्लड, एक लिम्फ। लिम्फ भी क्या होता है, लिम्फ भी एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू ही होता है। लिम्फ के बारे में हमें यहाँ पे नहीं पढ़ना है, तो लिम्फ के बारे में सिर्फ इतना मान के चलो कि ये क्या होता है, लिम्फ एक, लिम्फ भी एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू होता है, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू होता है। और दूसरी क्या चीज प्रेजेंट होती है हमारे, ब्लड प्रेजेंट होता है। अब ये ब्लड क्या होता है, blood is the most important fluid connective tissue. हमारी बॉडी के अंदर जो फ्लूइड, जो हमारे कनेक्टिव टिश्यूज होते हैं, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यूज होते हैं, उनमें सबसे इंपॉर्टेंट कौन है, सबसे इंपॉर्टेंट है हमारा ब्लड, ठीक है। It make up of 8% of our body weight. हमारी बॉडी के अंदर जितना भी वेट होता है, ठीक है, हमारी बॉडी के अंदर जितना भी वेट होता है उसका 8% कौन होता है, हमारा ब्लड प्रेजेंट होता है। चाहे किसी के अंदर 100 किलो वजन हो, चाहे किसी के अंदर 70 किलो हो, चाहे किसी के अंदर 50 किलो और चाहे किसी के अंदर 10 किलो प्रेजेंट हो, उनके अंदर उनके बॉडी वेट का 8% कौन होगा, उनकी बॉडी के अंदर जो ब्लड वेसल्स में ब्लड फ्लो कर रहा है वो प्रेजेंट होगा, ठीक है। एवरेज अडल्ट, अब ये किसकी बात करी है, किसी अडल्ट पर्सन के अंदर, किसी मैच्योर पर्सन के अंदर, ठीक है, 20 से 40 साल के पर्सन के अंदर क्या प्रेजेंट होगा, 5 टू 6 लीटर ऑफ ब्लड, ठीक है। ब्लड कितना प्रेजेंट होगा एक अडल्ट ह्यूमन बीइंग के अंदर, 5 टू 6 लीटर। अब एक चीज और सुनो, जो ये 5 टू 6 लीटर ब्लड हमारी बॉडी के अंदर बताया है एडल्ट्स के अंदर, बच्चों की बात नहीं हो रही, अडल्ट के अंदर जो ये अमाउंट बताई है 5 टू 6 लीटर, वो वेरी करती रहती है बुक्स के अंदर और एक्चुअल में भी, ठीक है। अब कहीं पे यहाँ पे क्या मिलेगा, साढ़े चार लीटर से लेकर के 6 लीटर मिल जाएगा, ठीक है, 4.5 टू 6 लीटर मिल जाएगा, ठीक है। ये कहीं पे मिलेगा सिर्फ, अ, 5.5 से लेकर के 7 लीटर तक भी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आंकड़ा थोड़ा सा वेरी करता रहता है, क्यों? क्योंकि मेल के अंदर इसकी अमाउंट अलग होती है और फीमेल के अंदर अलग होती है। रीजन, अब मे जो फीमेल होती है उनके अंदर तो 5 से 6 लीटर क्या हो सकता है, ब्लड प्रेजेंट होगा, ठीक है, क्यों? और जो मेल्स होते हैं, जो बॉयज होते हैं, उनके अंदर ये थोड़ा सा ज्यादा प्रेजेंट होगा, क्यों? क्योंकि गर्ल्स के अंदर जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल्स वगैरह होती हैं तो उसमें एक्सेसिव ब्लड लॉस हो जाता है, ठीक है। उस ब्लड लॉस की वजह से उनकी बॉडी के अंदर क्या होगा, जो ब्लड के अमाउंट है वो थोड़ी सी कम प्रेजेंट होगी, और मेल्स के अंदर मेंस्ट्रुएशन साइकिल या फिर पीरियड्स वगैरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है तो उनके अंदर जो ब्लड की अमाउंट होगी वो थोड़ी सी ज़्यादा होगी। तो ये आंकड़ा हमेशा वेरी करता रहता है तो ये मत सोचना कि कहीं पे पाँच लीटर, पाँच से छः लीटर है, कहीं से साढ़े चार से छः लीटर है, या फिर पाँच से सात लीटर दे रखा है तो ये आंकड़ा वेरी होता रहता है, ठीक है। ये सेक्स के साथ भी वेरी होता रहता है और साथ के साथ हमारी एज के साथ भी वेरी होता रहता है, ठीक है। दूसरी चीज, it has slightly alkaline in pH. ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है कि जो हमारा ब्लड है उसका पीएच 7.4 होता है। जैसे कि इसका आंकड़ा जो था, जो हमने बताया था कि जो हमारा ब्लड प्रेजेंट होता है उसकी जो वैल्यू है वो वेरी करती रहती है, मेल के अंदर, फीमेल के अंदर, बच्चों के अंदर, बूढ़ों के अंदर, एडल्ट के अंदर, ठीक है, उनके अंदर तो वेरी करेगी, लेकिन जो हमारा पीएच होता है वो थोड़ा सा भी ऊंचा नीचा नहीं करना, ठीक है, उसमें कम ज्यादा नहीं करना, क्योंकि पीएच के बिगड़ते ही सारी चीजें खत्म हो जाएगी, ठीक है। हमारे ब्लड का अगर पीएच 7.4 है तो इसका मतलब 7.4 ही है। ये कैसा होता है? स्लाइटली एल्कलाइन। अरे अगर पीएच स्केल देखा होगा तो कहाँ से कहाँ तक होता है? 0 टू 14 होता है। बीच में कौन प्रेजेंट होता है? सात। सात पे क्या होता है? न्यूट्रल प्रेजेंट होता है, ठीक है। सात पे क्या होता है? न्यूट्रल होती है वैल्यू, ठीक है। सबसे ज्यादा हाईली एसिडिक कहाँ पे होता है? एसिडिक सबसे ज्यादा होता है हमारे जीरो के ऊपर, और बेसिक कहाँ पे होता है सबसे ज्यादा? बेसिक पीएच होता है हमारा चौदह के ऊपर, ठीक है। तो अब हमारे जो ब्लड का पीएच है वो कैसा है? 7.4 है। इसका मतलब वो कहाँ पे आएगा? यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो ये एल्कलाइन पीएच की तरफ है ना। अब बोलोगे यहाँ पे बेसिक लिख रखा है, बेसिक लिख लो या एल्केलाइन लिख लो, बेसिक लिखो या एल्केलाइन लिखो, बात एक ही है। तो थोड़ा सा एल्केलाइन की तरफ है तो स्लाइटली एल्केलाइन हुआ, ठीक है। तो हमारा जो ब्लड है वो कैसा प्रेजेंट होगा? 7.4 पीएच का होगा, और वो क्या होता है? स्लाइटली एल्केलाइन प्रेजेंट होता है, ठीक है, थोड़ा सा एल्केलाइन प्रेजेंट होता है। इतनी बात आई समझ। इसको अच्छे से नोट कर लेना कि 7.4 का मतलब है 7.4 ही रहेगा हमारी बॉडी का पीएच, सॉरी बॉडी का, बॉडी का पीएच, ब्लड का पीएच, ठीक है, ब्लड का पीएच ये रहेगा। अब ब्लड का पीएच इतना है ना, तो मोस्टली हमारी बॉडी के अंदर जितनी भी चीज़ें प्रेजेंट होंगी ना, अलग अलग ऑर्गन्स, वहाँ पे कुछ जगह पे वेरी कर सकता है। जैसे कि हमारा स्टमक है, वहाँ पे एचसीएल रिलीज होता है तो उसका पीएच अलग होगा, ठीक है। कुछ चीज़ और जो हमारी इंटेस्टाइन होती है वहाँ पे बेसिक पीएच होगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे बेसिक जूस सिक्रेट होते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे एल्केलाइन प्रेजेंट होगा और हमारे स्टमक के अंदर एसिडिक प्रेजेंट होगा मीडियम, ठीक है। उनकी वैल्यू मैंने डाइजेशन के सेशन के अंदर बता दी थी, ठीक है। अब ब्लड की बात करें तो ब्लड का पीएच कितना होगा? 7.4 पीएच होगा, इसमें कम ज्यादा नहीं करना है। उसके बाद उसके बाद it consist it is considered as fluid of life. इसको हम फ्लूइड ऑफ लाइफ क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये क्या करता है, ऑक्सीजन को कैरी करता है, जो हमारे जिंदा रहने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। क्योंकि अगर जिन-, देखो जिंदा रहेंगे तो सांस भी आएगी, ठीक है। अब सांस कैसे आएगी? सांस लेने से एनर्जी, इनहेलेशन एक्सहेलेशन से थोड़ी एनर्जी मिलती है। जब वो ऑक्सीजन सेल्स तक जा करके वहां पे क्या करेगी, ऑक्सीडेशन करवाएगी फूड का, तभी तो हमें एनर्जी मिलेगी, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, फ्लूइड ऑफ लाइफ। मतलब फ्लूइड ऑफ लाइफ इसलिए बोला कि ये जो ब्लड बह रहा है इसके अंदर हमारा जीवन है। जीवन क्यों है? किस, क्योंकि इसके अंदर ऑक्सीजन है, जो कि हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की प्रो-, अ, ऑक्सीजन जो होती है वो हमारी बॉडी के अंदर एनर्जी की प्रोडक्शन करवाती है, ठीक है। तो हम इसको क्या बोल सकते हैं, हम इसको बोल सकते हैं फ्लूइड ऑफ लाइफ। दूसरी क्या चीज प्रेजेंट होती है, देखो हाँ, और क्या करती है ये, ऑक्सीजन का ट्रांसफर और कार्बन डाइऑक्साइड का, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बॉडी के लिए टॉक्सिक है, तो टॉक्सिक मटेरियल को भी बाहर निकालना जरूरी है। अगर मान लो हम जो ऑक्सीजन जरूरी है उसको तो लेते गए, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड को अगर बाहर नहीं निकाला तो वो भी हमारे लिए जानलेवा है, जिसके कारण टिश्यूज की, सेल्स की डेथ हो सकती है, ठीक है। तो ये क्या है, फ्लूइड ऑफ लाइफ है, क्योंकि इसके ऊपर लाइफ डिपेंडेंट रहती है, कार्बन डाइऑक्साइड और, अ, ऑक्सीजन इसके अंदर ट्रांसपोर्ट करती है। It is known as fluid of growth. Growth का क्यों बोला? ग्रोथ को हमने इसलिए बोला क्योंकि हमारे बॉडी की ग्रोथ के लिए, सेल्स की ग्रोथ के लिए, सेल्स ग्रोथ कब करेंगी? सेल्स ग्रोथ जब करेंगे ना, जब सेल्स के अंदर फूड पार्टिकल्स जाएंगे, और हमारे ब्लड के अंदर भी क्या ट्रांसपोर्ट होता है, न्यूट्रिएंट्स तो ट्रांसपोर्ट होते हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन से विलाई के थ्रू क्या करके लेके आए थे, ब्लड सक करके तो लेके आया था न्यूट्रिएंट्स को, और उन्होंने हर एक टिश्यू सेल्स तक, ठीक है, सेल्स तक न्यूट्रिएंट्स को पहुंचा दिया था। तो हम इसको क्या बोल सकते हैं, फ्लूइड ऑफ ग्रोथ, कि ये जो फ्लूइड है इसके अंदर हमारी बॉडी की ग्रोथ के लिए क्या प्रेजेंट होते हैं, अलग-अलग टाइप के न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं। प्रोटीन होते हैं, ठीक है, फैट होते हैं, और क्या चीज़ें प्रेजेंट होती हैं, कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होते हैं, ग्लूकोज प्रेजेंट होता है, अमाइनो एसिड प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये क्या होते हैं, हमारी बॉडी के लिए इसेंशियल होते हैं, ठीक है। हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम से इसका भी लिंक होता है। और क्या होते हैं, and hormones from the endocrine gland and, uh, to all the tissues, ठीक है। हमारे जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं, मतलब ऐसे ग्लैंड्स, ऐसे ग्लैंड्स जिनके अंदर कोई भी डक्ट नहीं होती, जो डायरेक्टली अपना सिक्रेशन ब्लड स्ट्रीम के अंदर भेजते हैं, ठीक है, उनमें मोस्टली हार्मोन्स ही सिक्रेट होते हैं, तो ब्लड हार्मोन्स को भी ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है, ठीक है। तो ब्लड को, अ, उसको ट्रांसपोर्ट करता है, तो हार्मोन्स की वजह से भी हमारी जो डेली एक्टिविटीज़ होती हैं वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट होती हैं, ठीक है। तो ये क्या करता है, हमारी ग्रोथ के, ग्रोथ हार्मोन भी होते हैं ना बहुत सारे, तो हमारी ग्रोथ के, ग्रोथ का फ्लूइड भी हम इसको बोल सकते हैं, क्योंकि ये क्या करता है, बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स को और हार्मोन्स को अपने अंदर फ्लो करवाता है।
उसके आगे it is the fluid of health. हम अब हम इसको फ्लूइड ऑफ हेल्थ क्यों बोलते हैं? क्योंकि हम बात कर रहे हैं ब्लड की। ब्लड के अंदर क्या चीजें प्रेजेंट है? ब्लड के अंदर ब्लड सेल्स भी हैं और प्लाज्मा भी है। अब प्लाज्मा है उसको साइड में करो, ठीक है, क्योंकि वो भी ब्लड में ही प्रेजेंट है। अब ब्लड के अंदर ये मान के चलो क्या है, सेल्स भी हैं, आरबीसीज भी हैं, डब्ल्यूबीसीज भी हैं, प्लेटलेट्स भी हैं। और व्हाइट ब्लड सेल्स को क्या बोला था, वो हमारी बॉडी के सोल्जर हैं, ठीक है, वो जो बाहर से पैथोजेंस आएंगे हमारी बॉडी के अंदर उनके ऊपर एक्ट करेंगे, ठीक है, वो उनको किल करने की कोशिश करेंगे, तो हमारे बॉडी के सोल्जर हुए या नहीं हुए, ठीक है। अब बॉडी के सोल्जर हैं तो वो हमें डिजीज से प्रोटेक्ट कर रहे हैं, डिजीज से प्रोटेक्ट रहेंगे तो हम हेल्दी रहेंगे, तो हम क्या बोल सकते हैं इसको, फ्लूइड ऑफ हेल्थ, ठीक है। और क्या करता है ये, हमारी बॉडी के जो वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं उनको ट्रांसपोर्ट भी करने का काम करता है, कहाँ पे, एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स, ठीक है। एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स का मतलब है हमारी बॉडी के वो ऑर्गन्स जो एक्सक्रीशन की एक्टिविटी करेंगे, वेस्ट प्रोडक्ट्स को बाहर निकालने का काम करेंगे, ठीक है। लंग्स भी क्या है, एक तरीके से एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स है। और क्या है, किडनी हमारे एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, किडनी तक भी ये ब्लड क्या करेगा, वेस्ट को लेके जाएगा और किडनी के अंदर से फिर वाटर के साथ में बाहर निकल जाएंगे हमारे वेस्ट, ठीक है। अब उसके बाद क्या है, अब इसके अंदर आगे कि जो हमारा ब्लड होता है उसके बारे में तो देख लिया कि ब्लड क्या होता है। अब उसके बारे में ये बता रखा है कि ब्लड के अंदर चीजें क्या-क्या प्रेजेंट होंगी। देखो सारी बातें अभी पढ़ा रखी हैं कि प्लाज्मा क्या होता है। अब प्लाज्मा की बात आ गई क्योंकि ब्लड के अंदर क्या चीजें प्रेजेंट है, एक तो प्लाज्मा प्रेजेंट है और दूसरी क्या चीज प्रेजेंट है, ब्लड सेल्स प्रेजेंट है। अब जो प्लाज्मा है उसकी बता दी थी कि 55% हमारे ब्लड का कंटेंट प्लाज्मा होता है, ठीक है। It is a pale yellow colour and stroke. देखो अगर हम पूरे ब्लड को देखेंगे तो पूरा का पूरा ब्लड हमें कैसा दिखाई देता है, पूरा ब्लड हमें दिखाई देता है रेड कलर का। किसकी वजह से, क्योंकि 44%, ठीक है, 44% कौन प्रेजेंट थी हमारी, आरबीसीज भी तो प्रेजेंट थी, तो 44 की हाफ अमाउंट होगी, ठीक है। और ये सारी चीजें आपस में गुथमुथ आपस में मिक्स रहती हैं, ठीक है। तो हीमोग्लोबिन का कलर इतना ज्यादा तेज है, हमें वो रेड कलर का दिखाई देगा। पूरा का पूरा ब्लड हमें कैसा दिखाई दे रहा है, रेड कलर का। अब इसी ब्लड के अंदर कौन कौन चीजें प्रेजेंट है, आरबीसी भी प्रेजेंट है, इसके अंदर डब्ल्यूबीसी भी प्रेजेंट है, ठीक है, कितना गंदा लिखा है। तीसरी चीज इसके अंदर प्लेटलेट्स भी प्रेजेंट है और इसके अंदर क्या चीज प्रेजेंट है, प्लाज्मा भी प्रेजेंट है, ठीक है। लेकिन अगर हम इन सारी चीजों को डिफ्रेंशिएट करके देखें, भाई अलग-अलग करके देखें कि ब्लड के अंदर कितना कितना प्रेजेंट है, तो जो हमारा प्लाज्मा है वो कितना है, 55% है, वो इतने अमाउंट, ठीक है, अलग कर दिया तो जब हम अलग करेंगे तो 45% जो टोटल ब्लड का कौन प्रेजेंट होता है हमारे, 44% कौन प्रेजेंट होता है, 44% तो हमारे रेड ब्लड सेल्स भी होती हैं, तो ये क्या होगी, आरबीसी, आरबीसी बोल दो या फिर इरिथ्रोसाइट बोल दो, देखो इसमें लिख भी रखा है, ठीक है, आरबीसी या इरिथ्रोसाइट 44% है। बाकी का जो 1% रह गया उसके अंदर कोई कलर नहीं होता, कलर नहीं होता तो हम उसे बेरंग तो बोलेंगे नहीं, तो उसको वाइट बोल दें, ठीक है। तो ये जो वाइट परसेंट, वाइट जो कंपोजिशन दिख रही है इसके अंदर क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट है, ल्यूकोसाइट, ये भी डब्ल्यूबीसीज के लिए बोला है कि वाइट ब्लड सेल्स प्रेजेंट होंगी और दूसरी इसके अंदर प्लेटलेट्स प्रेजेंट होंगी। तो तीनों चीज़ों का पता चला कि हमारे ब्लड के अंदर किस किस तरीके से प्रेजेंट है। इसके अंदर से अब ये जो पोर्शन निकाला है ऊपर का, ये पेल येलो कलर का होता है, ठीक है, येलोइश कलर किसका होता है, हमारे प्लाज्मा का कलर होता है। It is the matrix of blood fluid in, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, हमारे ब्लड का मैट्रिक्स भी बोलते हैं, मतलब ज्यादातर पोर्शन क्या है हमारा, प्लाज्मा ही है, ठीक है। और ये कैसा है, फ्लूइडी नेचर का है, ठीक है, मतलब लिक्विडिटी सी है इसके अंदर, ठीक है, फ्लूइडी नेचर का है। और क्या चीज है, it has 90 to 92% water and 6 to 8% solutes, ठीक है। वहां पे मैंने साल्ट्स लिख दिया था आई थिंक, तो वहां पे क्या प्रेजेंट होते हैं, सोल्यूट्स कौन प्रेजेंट है, 6 से 8%। और इनके अंदर क्या क्या चीजें बता दी थी सोल्यूट में, न्यूट्रिएंट्स, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, और एंजाइम्स, हार्मोन्स और, और भी कोई चीजें होंगी, ठीक है, नाइट्रोजनस वेस्ट आ गए, ठीक है, या फिर एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट आ गए, वो किसके अंदर आ जाएंगे, 6 टू 8% की परसेंटेज में, ठीक है। और अ, देखो इसमें लिख भी रखा है कि सोल्यूट्स क्या होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं, हार्मोन्स, एंजाइम्स और एंटीबॉडी, रेस्पिरेटरी गैसेस जैसे कि ऑक्सीजन है, CO2 है, ठीक है, ऑक्सीजन है, CO2 है, और सॉल्ट हो जाएंगे कुछ, और आयंस भी इसके अंदर होते हैं, सॉरी मेंशन नहीं कर रखा, आयंस भी इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या प्रेजेंट होंगी हमारे इस 6 टू 8% की कंपोजिशन में प्रेजेंट होंगी, और बाकी की जो कंपोजिशन होगी हमारे प्लाज्मा की उसमें 90 टू 92% कौन प्रेजेंट होगा, हमारा वाटर प्रेजेंट होगा। प्रोटीन कौन कौन से प्रेजेंट होंगे, देखो प्रोटीन इसके अंदर एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूमिन, ठीक है, ग्लोबुलिन प्रेजेंट होगा और फाइब्रिनोजन, ठीक है। अब जो हमारे ये दो हैं इनके बारे में तो स्टडी करना नहीं है, जो फाइब्रिनोजन प्रोटीन है, ठीक है, जो फाइब्रिनोजन प्रोटीन है उसके बारे में इस के अंदर स्टडी करना है। तो फाइब्रिनोजन क्या करता है, हमारे जो वो ब्लड क्लॉटिंग होती है ना, जो ब्लड क्लॉटिंग होती है उसमें फाइब्रिनोजन बहुत ज़्यादा एक्टिव रहता है, ठीक है। हमारे प्लाज्मा के अंदर जो फाइब्रिनोजन प्रेजेंट है वो हमारे ब्लड क्लॉटिंग के टाइम पे बहुत काम आता है, ठीक है। तो ये फाइब्रिनोजन है, ये ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करेगा, ब्लड ये ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करेगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर और क्या चीज़ प्रेजेंट आ गई, हमारी ब्लड सेल्स आ गई। तो आज के लेक्चर में आई थिंक ज़्यादा हो गया। तो ब्लड ब्लड कॉर्पल्सेस जो है जिसके अंदर रेड ब्लड सेल्स हैं, वाइट ब्लड सेल्स हैं और जो प्लेटलेट्स हैं, वो क्या, उसकी स्टडी हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर करेंगे कि रेड ब्लड सेल्स क्या होती हैं, वाइट ब्लड सेल्स क्या होती हैं, प्लेटलेट्स क्या होती हैं, क्या इनकी फंक्शनिंग होती है, ठीक है। तो इनके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर स्टडी करेंगे। तो best of luck, thank you.